बच्चों एक था चूहा बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाग खुश न कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता रहता था एक दिन उसने अपने दिल में सोचा आज मैं शहर जाओंगा बारश के कारण दुल से बाहर निकले बहुत दिन बीट गये हैं घर बैठे बैठे दिल घबरा गया है नटखट चुहा जट पर तयार होकर शहर की और निकल पड़ा वो हमस्ती से जूनता हुआ चला जा रहा था कि रस्ते में से एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाए दी दुकान दार अपनी दुकान खोल कर अंदर जा ही रहा था कि नटखट चुहा भी चुपचाप उसके पीछे अंदर चला गया जैसे ही दुकान दार अपनी जगह पर बैठा उसकी नजर चुहे पर पड़ी दुकान दार ने कहा अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है चल आग यहां से चुहा बोला मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीबने आया हूँ दुकान दार हसा हचा यहां से मैं चुहों को कुछ नहीं पेचता चुहा गुस्से में बोला मुझे कपड़ा नहीं देचोगे दुकान दार बोला आग यहां से मेरा समय वरबाद न कर चुहा चुल लाया तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं दुकान दार बोला नहीं बिलकुल नहीं इस बारनत खचुहे ने गाना गाया रतो रात मौयाओंगा इसे ना मेलाओंगा तेरे कपड़े दुकान दार दर के बोला चुहे भैया एसा मत करना मैं अभी तुम्हें रेश्मी कपड़े का टुकड़ा देता है और उसमें चुहे को रेश्मी कपड़े का टुकड़ा दे दिया कपड़ा लेकर चुहा चलता खूता दुकान से बाहर निकल गया फिर वह एक दरजी की दुकान में आ पहुंचा चुहे ने कहा दरजी जी मुझे तुम से कुछ काम है काम क्या काम दरजी ने गुस्टे से पूछा चुहे ने दरजी को रेश्मी कपड़ा दिया और कहा प्रिपिया इस कपड़े की एक अच्छी सी टोपी सिल दरजी हसा चलहत यहां से मेरा समय खराब ना कर मेरे पास दोरा काम करने का समय नहीं है दरजी में कहा अब चुहे को गुस्टा आ गया वो जोर से चिलाया तुम मेरी टोपी सिलो गया नहीं दरजी ने कहा तो ठीक है चुहा बोला और गाने लगा राट मेरा तुमा आँगा तुम से ना लाँगा तेरे कपरे खुतरेंगा दरजी ने कहा चुहे भया पैसा न करना मैं अभी तुम्हाई टोपी बना दोता हूं और थोरी ही देर में दरजी ने चुहे के लिए एक संदर सी टेश्म टोपी पैयार कर दी नकट चुहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आइने में देखा यह टोपी तो एक दम साधी है मैं इस परचन के लिए सितारे लगवाऊंगा शुहे ने सोचा वह कुदता भांदता दुकान से बाहर निकल गया वह सड़क पर शान से चल रहा था कि उसकी नजर एक छोटी सी दुकान पर पड़ी जहां सुनहरे और रुपहले सितारे बिक रहे थे अंदर जाकर वह इधर अधर अचलने कूद में लगा दुकान दार ने कहा अरे चल यहां से तू यहां क्या करने आया है शुहे ने कहा मैं अपनी टोपी के लिए स्थे नहरे और रुपहले सितारे खरीदने आया हूँ दुकान दार ने कहा आग यहां से मुझे बेख भूफ बनाने की कोशिश ना कर देख चुहे को सितारों से क्या मतलब तो मुझे सितारे बेचो गया नहीं शुहे ने गस्यों से पुछा नहीं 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 तो मैं सितारे नहीं बेचोंगा दुकांदार ने कहा शुहे ने उत्तर दिया रत रत ना आउंगा अपनी से ना लाउंगा सारे सितारे भी खेरंगा कि दुखांदार ने कहा। कुछे भैया आइसाना करना। मैं तुम्हारी टोपी के लिए रंग की रंगे सितारे दे दूंगा। और यहीं नहीं उन्हें तुम्हारी टोपी में टाक दिदूंगा। अच्छा तो जरा जल्दी करो चुहे ने कहा टोपी बन कर तयार हो गई चुहा टोपी पहन कर आइने के सामने खड़ा हुआ तो उसकी खुशी से इसका मन ना चुठा वह सोचने लगा मैं भी किसी राजा से कम नहीं हुआ मैं अपनी सुन्दे टोपी किसे दिखा हूँ चलो अपनी चमखीली टोपी राजा को ही दिखाता हूँ एक घंटे के अंदर ही रखत चुहा राज महल में राजा के पास आ पहुँचा वह राजा के सामने जा खड़ा हुआ राजा अचानक चुहे को देखकर बहुत हैरान हुआ उसने पूछा अरे तुम यहां क्या कर रहे हो चुहे ने कहा महराज पहले या विताईए कि मैं इस टोपी में कैसा लग रहा हूँ राजा ने जवाब दिया वाह तुम तो एकदम राज मार लग रहे हो चुहा जट तक बोला अच्छा तो फिर उत्रो गद्धी से यहां मैं बैठूंगा राजा को हसी आगई उसने कहा आगे हां से मेरा सिंहासन चुहां के लिए नहीं है केवले एक राजा इस गद्धी पर बैठ सकता है चुहे ने पूछा तो क्या तुम मुझे अपनी गद्धी नहीं दोगे बिल्कुल नहीं मैं तुम्हे अपना सिंहासन नहीं दूँगा राजा ने उत्तब दिया तो तुम नहीं उत्रोगे चुहे ने फिर पूछा नहीं नहीं राजा अपनी बात पे अड़ा रहा राजा ने आदेश दिया पकड़ लो इस चुहे को सिपाही चुहे को पकड़ने दोड़े चुहा सर पर उनके बीच से निकल गया और सिपाही एक के उपर एक गिर पड़े अब चुहे ने अपनी कमार को हाथ रख कर गहा रत रत मैं आऊंगा अपनी से ना लाँगा तेरे कान को तुरूँगा राजा ने सोचा चुहां की तर्ष दो पुरून महल को तहने इसके बगी वह तर्ष से काँ अपनी लगा चुहे ने फिर कहा बत रत मैं अपनी से ना लाँगा तेरे कान को तुरूँगा राजा ठर से कापने लगा अपनी आवाज में इसने कहा चुहे दृआ तुम बेकाद में नाराज को रहे हो, मैं अपनी कद्दी से भी खरता हूँ, और तुम शाक से चितनी दिए चाहो पर बैठ सकते हो शान से वसिंहासन पर बैठ किया, और काफी बोर तक वहाँ आराम करता रहा रात जब काफी बीट कई, वह कद्दी से पूट कर नीचे आया, और खुशी खुशी अपने घर को चल दिया उसमें शान से अपनी चंपीली टोपी, अपने सभी साथियों के दिखाई, सभी दोस्त इसकी कहानी सुनना चाहते थे है नमसिदार कहानी, बस यतो बार मजारा, और आपको बच्चा